Anyway, Hi guys welcome to YouTube तो जो आज की वीडियो एर दिस में हम करने बारे हैं डाउनलोड ओपरेटिंग सिस्टम को तो हम आज डाउनलोड करने बाले अप्रेटिंग सिस्टम जो के होंगे बिल्कुल फ्री वाले ओपरेटिंग सिस्टम हमें पता है कि Windows के लिए हमें पे करना पड़ता है था कि हम उसे यूज़ कर सके हैं हमारे सिस्टम में लेकिन Windows के लावा और भी बहुत सारे operating system हैं जिनका यूज़ कर सकते हैं हम हमारे computers के अंदर हमारे laptops हमारे devices के अंदर तो आज हम करने वाले दो तरह के operating system डाउनोड मैं आपको अचली में बता हुआ कि कहां से जो हैं हम freely download कर सकते हैं इन operating system को और किस तरह से use होते हैं यह और वगेरा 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 तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों downloading of operating systems so guys सबसे पहले हम जाएंगे Google में और search करने वाले हम हमारे पहले operating system के लिए जो कि होगा Ubuntu तो Ubuntu Ubuntu हमारे पास एक operating system है जो कि Linux का है और फ्री है Ubuntu हमारे पास यहां पे use करने के लिए हम freely use कर सकते है Ubuntu को इसके लिए हमें कोई payment नहीं करने पड़ती से खरीने के लिए और यह आपको easily available होगा तो Google में जाके हमें वहां पे simply search करना है Ubuntu या फिर हम जा सकते है www.ubuntu.com download में तो वहां पे जाके हमें जो है कुछ हिस्टर के option आईगी first जो की सीधे मेरी desktop के लिए option एक्चल में और हमें जाना है इसी option में downloads के तो यहां पे हमें और option में लिए उपर download के उपर इतनी सारी आप देख सकते हैं कि यहां पे बहुत सारी options हैं आपको यहां पे कोई भी help चाहिए Ubuntu से related कोई command से related या कोई भी error से तो आप easily यहां पे find out कर सकते हैं उस error को या उस गलती को जो भी आपके computer में show रही है क्योंकि Ubuntu बिल्कुल free to use है और यह open source है तो आप इसे easily यहां से download कर सकते हैं और यह easily run हो जाएगा आपके system में और आप इसके use कर सकते हैं easily तो अब Ubuntu को search करने के बाद हमें simply download पे जाना है और download से हमें simply click करना है download में अब download में click होगा यह तो यहां पर हमें option आईगी payment की so यह option नहीं है payment की option ही एक्चली में so यह है donation की option Ubuntu एकदम free है use करने के लिए तो इसलिए हमें pay नहीं करना परता अगर आप चाहें कि चाहते हैं कि आप आपको donate करें कुछ पैसे इन्हें ताकि यह इनसे payment कर सकते हैं अपने employees की वगरा वगरा सो आप payment कर सकते हैं through PayPal या फिर आप directly कर सकते हैं no not now और simply आप सीधे download कर सकते हैं इसको अब जो है download हमारा automatically start हो जाएगा अबन्तू तो आपको keep करने है file और save करने है system में जैसे ही आपका अबन्तू download हो जाए तो आपके पास कुछ इस तरह की जो है file आ जाएगी एक अब इस file को आप तो pen drive के अंदर put कर सकते हैं या फिर cd के अंदर इस file को डा सकते हैं या फिर आप एक virtual system को install की जबने system में और फिर वहां पर install कर सकते है Ubuntu so वह video में आप देख सकते हैं मेरे channel में जाके how to install virtual box और वहां पर आप सीख सकते हैं कि इस तरह से Ubuntu को download करते हैं मतलग install करते हैं हमारे system के अंदर so guys इस तरह से हम download करते है Ubuntu को अब हम मैं बताँगा आपको कि कैसे हम download करते हैं काली Linux को so अब अगली चीज़ हम फिर से लाएंगे Google में और search करेंगे हम काली Linux के लिए काली और आगया Linux so काली Linux हमारे पास एक और Linux based operating system है यह actually use होता है हमारा hacking के लिए अगर आप hacking में interested है so आपको यह download करना चाहिए operating system हर operating system का जो मतलब है अलग लग है अगर आप gaming prefer करते हैं तो Windows बहुत अच्छा gaming के लिए अगर आप कोई developer हैं तो Ubuntu आपके लिए बहुत अच्छा है लेकिन अगर आप एक hacking के career में जाना चाहते हैं तेस्टर ना चाहते हैं कोई भी error वगारा किसी website में या फिर कोई application में तो आपको काली Linux को download करना चाहिए अपने system में ताकि आप study कर पाएं और इससे बैतर यह है कि आप एक अगर आपके पास Windows हैं तो आप महाँ पे एक virtual system को install कीजिए और उसी के अंदर आप काली Linux और उबन तूमिंस सभी को महीं पे आप इंस्टॉल कर सकते हैं इस दी यूज़ भी कर सकते हैं तो गाइस अब यह है website काली Linux की तो यहां से डाउनलोड करने के लिए हमें जाना पड़ेगा तो अब हमारे पास यहां पे बहुत सी options हैं एक है torrent की, torrent की और एक ISO की तो यहां तो आप torrent से भी से डाउनलोड कर सकते हैं यहां फिर आप इसे ISO file को directly भी डाउनलोड कर सकते हैं हमारे पास various version है यहां पे काली के तो यहां पे 64 bit के लिए 32 bit के लिए और 64 light version है यहां आपको pay नहीं करना पड़े का इसके लिए भी तो उसके बाद हमें simply install file में से किसे एक में click कर दीजिए जो भी आप रहा पकरते हैं torrent या ISO और फिर इसे डाउनलोड कीजिए और save कीजिए और virtual box में run कीजिए So guys thanks so much for watching this video I hope आपको पता लग क्या हो कि Ubuntu को कैसे डाउनलोड किया जाए और Kalia Linux को कैसे डाउनलोड किया जाए easily और free actually यह दोनों ही free है आप freely use कर सकते हैं पर कुछ लोगों को नहीं पता कि इन्हें free use किया जा सकता है So guys, दोनों की दोनों जो operating system में बिल्कुल free to use हैं तो आप इसे easily use कर सकते हैं So guys, thank you so much for watching on this video, bye, take care